इसलिए बहुत सारे युवा ड्रोन मैंडिफेक्टरिंग, ड्रोन फ्लाइंग से जुड रहे हैं। आपने ये भी देखा है कि बीते आठ नव वर्षों में कैसे देश के स्पोर्ट सेक्टर का काया कल्प हो गया है। आज देश भर में नए स्टेडियम तयार हो रहे हैं, नई एकेडेमी तयार हो रही हैं, इनमें कोच, टेक्नीशन, सपोर्ट स्टाप की जरुरत पड़ रही हैं। देश में स्पोर्ट का बजेट दो गुना होने से भी युवाओं के लिए नए मोके बन रहे हैं। साथियों, आत्म निर्भर भारत अभियान की सोच और एप्रोच सिर्फ स्वदेशी अपनाने और वोकल फोर लोकल से कहीं जादा है। यह सिमित दाइरवाला मामला नहीं है। आत्म निर्भर भारत अभियान गाउं से लेकर शहरों तक भारत में रोजगार के करोडों नए आउसर पैदा करने वारा अभियान है। आज आधुनित सेटिलाइट से लेकर सेमी हाइस्पीड ट्रेन तक भारत में ही तयार हो रही है। बिते आठ नव वर्सों में देश में 30,000 से जादा नए और सुरक्षित LHB कोचिज बनाए गए है। इनके निर्मान में जो हजारों टन स्टील लगा है, अलग-अलग प्रकार के प्रोडक्स लगे हैं, उन्होंने पूरी सप्लाई चेन में रोजगार के हजारों नए अवसर बनाए हैं। मैं आपको भारत की टॉइ इंडस्ट्री का भी उधान दूँगा। अभी जितन्द सिंग जी ने उसका उलेक भी किया। दसकों तक भारत के बच्चे विदेशों से इंपोर्ट किये गिये खिलोनों से खेलते रहें। ना तो उनकी क्वालिटी अच्छी थी, ना ही वो भारतिये बच्चों को ध्यान में रखकर बनाए जाते थे। लेकिन कभी किसी ने इस पर ध्यान नहीं दिया। हमने आयात होने वाले खिलानों के लिए क्वालिटी परामिटर तै किये। और अपनी स्वदेशी इंडस्ट्री को बढ़ावा देना शुरू किया। तीन-चार वर्ष में ही टॉय इंडस्ट्री का काया कल्प हो गया। और इससे रोजगार के अनेकों नए अवसर तयार हुए है। दसकों तक ये एप्रोच भी हावी रही कि डिफेंस एक्विपेंट सिर्फ आयात किये जा सकते हैं, बार्चे ही ला सकते हैं। हम अपने देश के मैनिफेक्चरर्स पर ही उतना भरोसा नहीं करते थे। हमारी सरकार ने इस एप्रोच को भी बदल डाला। हमारी सेनाओं ने तीन सो से जादा ऐसे साजो सामान और हथियारों की लिफ्ट तजार की हैं, जो अब भारत में ही बनाए जाएंगे, भारतिये इंडस्ट्री से ही खरीदे जाएंगे। आज भारत 15,000 करोड के डिफेंस इक्विप्मेंट विदेशों में निर्यात कर रहा है। इससे रोजगार के हजारों अवसर तयार हुए हैं। के करा भारत 15,000 को यह हैं त्या हैं। झाल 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 झाल